Hey guys welcome to dots and आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम एक एक्टिविटी से दूसरी एक्टिविटी में डेटा को ट्रांसफ़र करने वाला है, डेटा को सेंड करने वाले हैं, ठीक है? तो सबसे पहले मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना नाम लिखा और यहाँ पे एक पासवर्ड लिखा, ठीक है? इसको मैंने एज ए लॉगिन डिज़ाइन बनाया है सिंपली। तो दूसरी एक्टिविटी जो करेगी वेलकम एक्टिविटी होगी और यहाँ पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो इस एक्टिविटी पे हम आए, यहाँ पे लिखा हुआ है वेलकम कार्तिक। कार्तिक मैंने वहाँ पे पास किया था, ये देखो यहाँ पे। और यहाँ पे अब मैं दूसरा नाम लिख के आपको दिखाता हूँ, राम लिखूँगा तो यहाँ पे जो एक्टिविटी के साथ में नाम आएगा वो राम राम आया, ठीक है। तो इसी तरीके से हम ये करने वाले हैं आज, तो चलिए शुरू करते हैं। ओके गाइस वेलकम बैक. तो अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम सबसे पहले सिंपली मैंने एक नया प्रोजेक्ट बनाया हुआ है, पर फिर भी मैं यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे जाता हूँ और एक एम्प्टी एक्टिविटी लेता हूँ। और यहाँ पे अब हम देंगे अपने प्रोजेक्ट का नाम, आप कुछ भी दे सकते हो जो आप चाहो। मैं यहाँ पे इसको इंटेंट प्रोजेक्ट दूँगा। इसके बाद आपको सिंपली इसको फिनिश कर देना है, बाकी मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, ठीक है। तो मैं इसी के साथ कंटिन्यू करता हूँ। यहाँ पे आपकी मेन एक्टिविटी है ये जो एक्सएमएल फाइल है, यहाँ इसमें से आपको टेक्स्ट व्यू को हटा देना है और सिंपली इसके बाद आपको क्या करना है, अब मैंने ये जो डिज़ाइन ऑलरेडी बना के रखी हुई है बैकग्राउंड के लिए, अगर आपको नहीं पता कैसे बनाना है या कैसे बनेगी तो आप एक कार्ड व्यू में ऊपर देख सकते हो, मैंने एक लिंक दी हुई है, ये एडोब एक्सडी से हमने बनाई है और मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा कि इस इस तरह की डिज़ाइन आप कैसे बना सकते हो, ठीक है। बाकी इस इमेज को मैं प्रोवाइड करवा दूँगा, ठीक है। तो इसको आपको ड्रॉएबल फोल्डर में पेस्ट करना है, रिसोर्स के अंदर ड्रॉएबल फोल्डर, ये वाला जो फोल्डर था, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो इस इमेज को। तो मुझे यहाँ पे एक अपने कंस्ट्रेंट लेआउट के बैकग्राउंड में इसको ऐड करना है, तो मैंने सिंपली ड्रॉएबल के अंदर से इसको ऐड कर लिया, ठीक है। अब मेरे को डिज़ाइन में जाना है, नेक्स्ट टेक्स्ट, और यहाँ से मुझे एक प्लेन टेक्स्ट लेना है, ठीक है। मैंने प्लेन टेक्स्ट को उठा के यहाँ पे रखा। अब मुझे क्या करना है, सिंपली इसके एट्रीब्यूट्स को ऐड करना है, इसकी कंस्ट्रेंट को ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे एट्रीब्यूट्स में जाऊँगा, इसको चारों तरफ से प्लस के साइन पे आप क्लिक कर दो तो इसके कंस्ट्रेंट ऐड हो जाएंगे चारों से, चारों तरफ से, ठीक है, ठीक है। आप क्या करते हैं, एक और प्लेन टेक्स्ट लेते हैं इसके नीचे पासवर्ड के लिए, ठीक है। अभी हमने सिर्फ इसको लॉगिन वाला लुक दिया है, उससे फ़ायदा ये होगा कि हम आगे की वीडियोस में भी हम इसको यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं प्लस पे सिंपली साइन पे क्लिक करता हूँ और इसको भी कनेक्ट कर लेता हूँ। अब आपको क्या करना है, आपको सिंपली जाना है बटन पे, एक बटन को लेना है और बटन देखो यहाँ पे अभी हम एक बटन लगाएंगे। अभी इसका बैकग्राउंड थोड़ा आपको अजीब लग रहा होगा, तो हम इसके बैकग्राउंड के कलर को चेंज कर देंगे। और यहाँ पे इस बटन को मेरे को फिट करना है, मैं इसको यहाँ से भी प्लस पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से भी प्लस पे क्लिक करता हूँ। और अब मैं क्या करूँगा, इसको बड़ा करूँगा थोड़ा सा, ताकि हम कहीं भी क्लिक करें तो ये उसको ले ले, ठीक है, कि हमने क्लिक किया है। तो इस पर हमें सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाना है और अभी अगली एक्टिविटी में जाना है। तो यहाँ पे जब हम नाम लिखेंगे तो वो नाम को हमें अगली एक्टिविटी में भेजना है। मैंने इसके कलर को वाइट कर दिया है और वाइट के साथ मैं यहाँ पे अपने एक हिंट इसमें देता हूँ, हिंट में मैं नेम दे देता हूँ सिंपली, ठीक है। और इसके हिंट का कलर भी हमने वाइट रख दिया। सेम हम करेंगे पासवर्ड के लिए, यहाँ पे कलर का हिंट मैंने वाइट किया और एक हिंट यहाँ पे देते हैं, हिंट में मैं लिखता हूँ सिंपली पासवर्ड, ठीक है।
और इसके हिंट के कलर को भी हमने देना है वाइट, ठीक है। और ये जो हमारा बटन है तो इसका कलर हमें अजीब लग रहा है, ऐसा करते हैं हम इसके बैकग्राउंड का जो टिंट है, ठीक है, उसके कलर को हम करेंगे ट्रांसपेरेंट। तो वो करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे बैकग्राउंड टिंट सर्च करना है प्रॉपर्टी में, और यहाँ पे आपको कभी कोई भी कलर देना है। उसके बाद कलर के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना, कस्टम में जाना और यहाँ से इसकी ट्रांसपेरेंसी को बिल्कुल जीरो कर देना, ठीक है। उसके बाद क्या होगा कि इसकी ट्रांसपेरेंसी जीरो हो जाएगी, दिखेगा नहीं इसका कोई कलर, और जब भी आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये वर्क भी करेगा, ठीक है। तो ये हमारी एक्सएमएल का काम यहाँ पे ख़त्म हो गया। सिंपली हमें आईडी देनी है बस अभी। तो आईडी में मैं यहाँ पे इसको एल नेम दूंगा, एल नेम का मतलब Login नेम, यहाँ पे एल पासवर्ड, Login पासवर्ड, और बटन को हम बटन ही रहने देते हैं, ठीक है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं मेन एक्टिविटी में हमारी, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम मेन एक्टिविटी में स्विच करें, पहले मैं ऐसा करता हूँ एक और एक्टिविटी बना लेता हूँ। यहाँ से एम्प्टी एक्टिविटी में हमने मैंने बनाई, और ये एम्प्टी एक्टिविटी welcome activity होगी, और welcome activity में हम यहाँ से ट्रांसफ़र होंगे, ठीक है। जब इस वाली एक्टिविटी से इस वाली एक्टिविटी में हमें आना है, ठीक है। तो ये वाली एक्टिविटी में हम क्या करेंगे, हम सिंपल सा एक टेक्स्ट रखेंगे, एक टेक्स्ट व्यू को रखेंगे, और वो टेक्स्ट व्यू के अंदर क्या आएगा, welcome लिखा हुआ आएगा यूज़र के नेम के साथ, ठीक है। तो इसको सिंपली बड़ा करो, चारों तरफ से कनेक्ट करो, और उसके बाद आपको स्प्लिट पे जाना है और इसकी टेक्स्ट की साइज़ को बढ़ाना है, ठीक है। तो यहाँ पे टेक्स्ट साइज़ सर्च करो और इसकी टेक्स्ट साइज़ को थर्टी डी पी कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका कलर हम ब्लैक कर देते हैं, प्योर ब्लैक अच्छा रहेगा, ठीक है। ओके, तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। अब हमें वापस से जाना है हमारी मेन एक्टिविटी में, ठीक है। तो हम चलते हैं फिर से हमारी मेन एक्टिविटी में, और मेन एक्टिविटी में आप देख सकते हो यहाँ पे एल नेम है। तो इसको हम अब हमें आईडीज़ को कनेक्ट करना है। सबसे पहले वहाँ पे दो एडिट टेक्स्ट थे, तो यहाँ पे अभी जावा फाइल में भी हमें दो एडिट टेक्स्ट बनाने हैं, ठीक है। तो मैंने इसको नाम रख दिया नेम पासवर्ड। अब ना हमें दो स्ट्रिंग भी बनानी है। स्ट्रिंग हमें क्या चाहिए होगी, जो भी यूज़र टेक्स्ट को लिखेगा तो उसको हमें एज ए स्ट्रिंग गेट करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे नेम और पासवर्ड की एक स्ट्रिंग भी बना ली बना ली। आप देख सकते हो यहाँ पे नेम का एन बड़ा है, पी, पासवर्ड का पी बड़ा है स्ट्रिंग में, ठीक है। और जो एडिट टेक्स्ट है वहाँ पे नेम छोटा है, पासवर्ड का पी भी छोटा है। यहाँ पे मैंने इसको find view by view by I D किया, R dot I D dot name आप ले सकते हो। सेम हम करेंगे पासवर्ड के साथ, find view by I D R dot I D dot यहाँ पे पासवर्ड एल पासवर्ड यानी Login पासवर्ड। और सेम हम बटन के लिए भी कर लेते हैं, एक बटन यहाँ पे क्रिएट करना होगा सेम, क्योंकि वहाँ पे भी हमने क्रिएट किया हुआ है। यहाँ पे हम इसको बी टी एन नाम दिया, मैंने बी टी एन को कनेक्ट किया, find view by I D R dot I D dot button हमारा वहाँ पे नाम था, यहाँ पे हमने बटन ही नाम दिया, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। आप देख सकते हो यहाँ पे स्ट्रिंग नेम है, पासवर्ड है। तो इस स्ट्रिंग के अंदर मुझे नेम पासवर्ड को लेना है, ठीक है, जो यूज़र लिखेगा। तो मैं बटन के ऊपर सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाया, यहाँ पे new view dot on click listener लिखना है आपको। तो अब ऑन क्लिक पे क्या होना चाहिए, जो नेम है मेरी स्ट्रिंग उसके अंदर जो भी यूज़र इस इस नेम में, मतलब जो हमने Login नेम के अंदर अगर कोई बंदा कुछ टेक्स्ट लिखता है तो मैं उसको get text dot to string करूँगा, ठीक है। तो उसकी स्ट्रिंग किसके पास आ जाएगी, मेरे इस वेरिएबल के अंदर आ जाएगी।
सेम मैं करूँगा पासवर्ड के लिए, password dot get text dot to string अगर मैं करूँगा तो मेरे पासवर्ड वेरिएबल के अंदर वो स्ट्रिंग आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट अब हम क्या करेंगे, हम एक Intent का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, intent intent equal to new intent करके, ठीक, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट, मतलब किस एक्टिविटी से किस एक्टिविटी में जाना, जाना है, ठीक है। तो मैंने गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट भी आप यूज़ कर सकते हो या फिर आप इसका एक्टिविटी का नाम लिख सकते हो। मैंने एक्टिविटी डॉट दिस से मुझे जाना है वेलकम एक्टिविटी डॉट क्लास में, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट स्टेप पे आता हूँ, तो यहाँ पे मैं स्टार्ट एक्टिविटी करता हूँ तो सिंपली वो दूसरी एक्टिविटी में चला जाएगा, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मेरी स्ट्रिंग का नाम है नेम, तो मैं इसको सिंपली कॉपी करता हूँ और दूसरी एक्टिविटी में जाता हूँ वेलकम एक्टिविटी में, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, ठीक है। तो क्या अब मैं नेम को एक्सेस कर सकता हूँ, क्योंकि वेरिएबल के नेम तो सेम है, पर नहीं, ऐसा नहीं होगा क्योंकि नेम को हम एक्सेस नहीं कर सकते। यहाँ पे इसका भी मैंने आईडी चेंज किया टेक्स्ट व्यू का, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें टेक्स्ट व्यू को यहाँ पे डिफाइन करना है। यहाँ पे मैंने इसको नेम लिखा और इसको simply find view by ID और आई डॉट आई डी डॉट, वहाँ पे हमने आईडी दी थी नेम टेक्स्ट, ठीक है। अब हम, अब हमें नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं और हमें सिंपल सा एक काम करना है। अब, अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो, अ, नेम है ये उस नेम से पूरा अलग है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले इस पर जो हमारा नेम है उस पर हमारी ये स्ट्रिंग सेट हो जाएगी, ठीक है। और आप देख सकते हो कि ये वाला नेम और वो वाला नेम दो अलग-अलग क्लास में है, तो दो अलग-अलग वेरिएबल हुए ये लोग, है ना। इन दोनों का आपस में कोई कनेक्शन नहीं है। तो हमें यहाँ से डेटा को वहाँ पे सेंड करना होगा, ठीक है, खुद से सेंड करना होगा। तो वो किससे करेंगे हम, Intent के ऑब्जेक्ट से। तो यहाँ पे मैं Intent डॉट पुट एक्स्ट्रा करके, पुट एक्स्ट्रा स्ट्रिंग वाला हम यहाँ पे एक की लिखेंगे, एक वैल्यू लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये की है और ये होगी एक वैल्यू। तो की में हमें नाम देना है जिससे हम उधर गेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने नेम नाम दिया की का, और वैल्यू के अंदर मैं क्या पास करूँगा, जो भी मेरा नेम के अंदर वेरिएबल के अंदर जो डेटा आएगा, ये डेटा कहाँ से आएगा, जो भी नेम यूज़र लिखेगा, ठीक है। तो यहाँ से मैंने इसको गेट किया और मैंने कंट्रोल डी दबा के इसको कॉपी कर लिया, पेस्ट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पासवर्ड भी मैं सेंड कर रहा हूँ, और अगर मैं चाहूँ तो मैं पासवर्ड सेंड कर सकता हूँ, मैं चाहूँ तो नहीं भी करूँ क्योंकि मैं हम लोग यूज़र यूज़ करने वाले हैं नहीं पासवर्ड को अभी, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, हमें जो वहाँ से हमने लिया था उसको हमें गेट करना है। तो यहाँ भी हम सेम करेंगे, Intent का एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे और इसके साथ हम करेंगे गेट Intent, ठीक है। तो ये Intent को गेट कर लेगा। अब हमें बताना है कि हमें कौन सी की को गेट करना है, ठीक है। तो वहाँ पे जो की थी वो सेम की हमें गेट करनी है, ठीक है। तो हम इस वाली एक्टिविटी में जाके देखते हैं कि की का नाम क्या था, नेम, ठीक है। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, आप लोग भी इसको कॉपी कर लेना। और अब हम चलते हैं वेलकम एक्टिविटी में। यहाँ पे सिंपली हमें करना है Intent डॉट पुट एक्स्ट्रा, ठीक है। इससे क्या होगा, यहाँ से हम sorry get extra, get string extra, not put extra, put extra हमने वहाँ से डालने के लिए किया था और यहाँ से लेने के लिए हम करेंगे गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा, और इसमें हम हमारी की की वैल्यू, सॉरी की जो की था उसको कॉपी पेस्ट कर देंगे, ठीक है, जो भी हमें की गेट करनी है। तो अब ये हमारे पास गेट हो गई, हमने पहले ही सेट टेक्स्ट नेम के अंदर कर लिया था नेम, स्ट्रिंग को, ठीक है, तो ये ऑटोमेटिकली काम कर जाएगा। अब हम सिंपली इसको रन करेंगे और देखेंगे कि हमारा कोड सही से काम कर रहा है नहीं यार। इसके आगे मैंने सिंपल से वेलकम ऐड कर देता हूँ, ठीक है। इससे क्या होगा कि वेलकम प्लस करने पे वो इजीली आ जाएगा। वेलकम के बीच में हल्का हल्का सा गैप दे देते हैं, ठीक है। एक और काम करते हैं, हम डिज़ाइन को थोड़ा अच्छा कर लेते हैं। अगर आपको डिज़ाइन पर वर्क नहीं करना तो आप इसको हटा सकते हो। सबसे पहले नेम यहाँ पे नहीं आएगा, यहाँ भी टेक्स्ट पे नेम नहीं आएगा, ठीक है। हमने हिंट ऑलरेडी दिए हुए। अब हम चलते हैं वैल्यूज़ के अंदर, थीम्स के अंदर, और यहाँ पे आप थीम्स डॉट एक्स एम एल में देख सकते हो। यहाँ पे हमें करना क्या है एक्चुअली, सबसे पहली बात तो यहाँ पे इसका कलर चेंज करना है स्टेटस बार का, ठीक है। इसको ब्लैक कर दिया मैंने, ठीक है। और यहाँ पे एक और बार देखोगे आप, यहाँ पर नो एक्शन बार लगा देना, ठीक है, ताकि कोई एक्शन बार ना आए। और यहाँ भी हम सेम करते हैं, इसको भी नो एक्शन बार करके यहाँ पे पहले कलर चेंज करते हैं और इसके साथ भी हमने सेम करके नो एक्शन बार लगा दिया, ठीक है। तो अब हमारा प्रोजेक्ट रन होने के लिए पूरा रेडी है। मैं इसको हटा देता हूँ और सिंपली रन करता हूँ इसको और देखते हैं कि हमारा प्रोजेक्ट, हमारा ये एप्लीकेशन सही से काम करता है कि नहीं, ठीक है। ये पर जब तक ये लोड हो रहा है, हम एक, एक बात पर डिस्कस कर लेते हैं कि Intent के साथ अगर डेटा आप सेंड कर रहे हो तो उसमें एक प्रॉब्लम है, ठीक है। वो ना परमानेंटली सेव नहीं होगा, वो टेम्परेरी टाइम के लिए ज़रूर आपकी एप्लीकेशन में आपको दिखेगा, पर वो परमानेंटली सेव नहीं है। अगर आप एप्लीकेशन को बैक कर देते हो, रिसेंट से हटा देते हो और दोबारा अगर आप एप्लीकेशन को ऑन करोगे तो आपको वो डेटा वहाँ पे नहीं दिखेगा दोबारा। तो अगर आपको कोई मान लो कि कोई आईडी पासवर्ड सेव, सेव करवाने और आप चाहते हो कि एक बार अगर यूज़र लॉगिन कर ले तो बार बार उसको यूज़र को लॉगिन करने की ज़रूरत ना पड़े, या फिर कोई डेटा आपको सेव करवा के रखना है तो उसके लिए हम कोई अलग टेक्निक यूज़ करते हैं, ठीक है। तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, हम शेयर प्रेफरेंस का यूज़ हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सिंपली कार्तिक लिखा और ये देखो आप यहाँ पे सिंपल वेलकम कार्तिक आ गया। तो हमारी एप्लीकेशन सही से काम कर रही है और हम यहाँ पे भी फिर से लिख के देखते हैं कोई नाम, और यहाँ पे भी फिर से वही होने वाला है, यहाँ पे वेलकम अंकित लिखा हुआ आ जाएगा। और इसी तरीके से हम राम के लिए भी ट्राई कर सकते हैं जो कि हमने पहले किया था, फिर से हम करके देखते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से सिंपली डेटा को भेज रहा है, पर ये परमानेंटली नहीं है। तो हम उसको वो करने के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे किस तरीके से वो होगा। और अगर आपको इस तरीके से डिज़ाइंस वगैरह बनानी है या फिर अच्छे design U I U X design में आपको इंटरेस्ट है तो आप एडोब एक्स डी वाले हमारे ट्यूटोरियल देख सकते हो, वो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया और कोई भी हेल्प मिली आपको तो please like this video and share our channel, share and subscribe. Thank you so much for watching this video.